इसका कारण है नायववस्ता जो 2014 में संत्रामपाल जी महराद ने नाय आलेव पे सवाल खड़े किये थे वही आज हमें तीन दिन पहले सुप्रेम कोट के जज्जों ने बताया कि भारतिय नाय व्यवस्ता में सब ठीक नहीं हो रहा है कुछ तथाकति जज्जों के द्वारा जो गलत फैसली लिये जा रहे हैं उनके कारण नाय व्यवस्ता पे सवाल ये निसान खड़ा हो रहा है लोग तंत्र का ए पर लाजी महारा जोंत्र परभाहं से रिया करा जाएं और उन पे जितने वीजूते मुकदमें लगाए गए उनकोटाएं संतर रामपाल जी को दोजार सटमबर में उनको वरी किया गया था अब आगे देखते हैं पर कब तक चलती है और भी आपर संतर रामपाल की समरत अचारों की शंख्याम है उन सब की जुबानी सुनाते हैं अब देख सकते हैं पार्की के चारों एरत गुर्द संतर रामपाल जी के शमरत अचारों की शंख्याम है सब कुर्द माराज की जाओ सर क्या नाम है आपका मैरो नम सुरेश दास है कहा से आया है मैं इसमाइलाबाद कुरक्षेतर से आया हूँ सर क्या कहना चाहेंगे इतनी दूर से आप यहां पे आ रहे हैं तारीकों पे क्या कारण इसका हमारे सब भगताओं की इच्छा है कि हमारे परमात्मा आज पेशी पे आ रहे हैं और हम परमात्मा के दर्शन करें और क्योंकि इन से पूर्न प्रमात्मा पूरी प्रिथवी पे नी है क्योंकि यही एक प्रमात्मा है जो इन दुष्ट लोगों ने जेल में किया हुआ है हम भी जेल में रेके आए हैं लेकिन हमारे साथ कितने अन्याय किये हैं लोगने कितने हत्याचार किये हैं। आप किस केस में जेल में गए थे हैं। मैं बरवाला आस्रम में हम अपने घर में थे और हमारे उपर 400 ठाई का मुकदमा नंबर दर्ज किया गिया है। देश-द्रो की धाराएं लाई गई हैं। और सब हमारे उपर धारा लगा के हमें जेल में गेरा गया हम बीस महीने नौ दिन के बाद जेल से जवानत पे रिहा हुए हैं तो जिस तरह का बरता आपके साथ हर्यान सरकार का प्रशासन दो रहा है क्या था उसका बताएंगे थोड़ा उसमें हमारी यही मांग थी के हमारे गुरुजी के उपर कोई भी दो कोई भी ऐसी इनों ने जो भी जुटे केस या जुटे मकदमे बनाए हैं और इन मुकदमों पे कोई भी हमारा सच्चा कोई भी इनों ने सावित नी किया है और जबर दस्ती हमें इनों ने अंदर गेरा है और हमारे साथ बहुत गल्प इनों ने अन्याय किया है हमें इतना मारा गया इतना पिटा गया हमारी भेहने थी जो उनको भी जबर दस्ती हमार जेलों में लेगे और महां पर हमारे बहुत गल्थ हमारे साथ विवार किया इन्होंने का जाता है कि जेल में जब बंद हो जाते हैं जब जेल में बंद हो जाते हैं तो अंदर किसी की पटाई नहीं होती क्या आपके अंदर वहां पर पटाई की गए थी मेरे जब मैं अंदर में गया हम 4-5 भक्त गये थे उस टैम हमारे उपर कम से कमीनों ने 100-100 लाठियों से बहुत बुरी तरह हमें मारा और फिर उसके बाद अंदर मेडिगल में कर दिये हम और फिर उसके बाद सुबह मुलाजा हुआ दो दिन के बाद तब भी हमें बहुत मारा गया महा पे और पूरा मारने के बाद किसी को चक्कियों में गेर किसी को कहीं और खाना भी हमें समय से और कोई मेडिसन कोई दवाई हमें समय से नहीं दी गई सीधी तोरपर कह सकते हैं कि संत रामपाल ची और उनके भक्तों पर लगातार आज भी अत्याचार किये जा रहे हैं सरकारों पर सासन की तरफ पर कोई भी सुनवाई नहीं की जा रही है संतर रामपालती की समरता कि यहाँ पर भी नहीं जंतर मंतर पर सास सो छेतर दिनों तक नया की मान करते करते खड़े होगा लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुए सबसे खतरनक बात तो इस लोकतंतर में यह हुओ कि जंतरमंतर से जो लोकतंतर की आवाज थी जो लोग आम इंसान नयाय मांगता है, वहाँ से आम जंता की आवाज को दवा दिया गर जनतर मंतर से भी हटा दिया गया था सीधे तोर पर कह सकते हैं कि इस पक्ष में इस जब बीजेपी सरकार या कैंद सरकार ने धरना हटाया कोई भी बिपक्षी दल इसके खिलाफ नहीं आया कि आखिर कियों आम जनता की आवाज दवाई जा रही है आज आपर देखिए अपनी आवाज को बलंद करते हुए संत्रामपाल जी के शमर्चा के आपर आते हैं बंदी चोर स्कुरामपा जी माराज की जेए न रहे पहला बोले है बंदी चोर स्कुरामपा जी माराज की जेए पंजाब से आया हैं जी तर्शनात के लिए हम उनको हर्याना सरकार ने जूटने के समी वसाया है 2006 से ये केस चार रहे हैं और 2006 से ही हमने इनकी सीवे जांच की मांग भी की है लेकिन वो सरकार ने पूरी ने की अब तो संतरामपल जी महराज को हिसार कोट ने दो किसमें बरीवी कर दिया है जिसे साबित होता है कि उनको एक शरियंतर के तहट चूटे किसमें सरकार के द्वारा फसाया जा रहा है क्योंकि नयाय भालिका में भी बरस्टा जा रहा है और जो प्रशाशन है वो भी बरस्ट है सर जैसा कि अभी वेचले दिन तीन-चार दिन पहले सुप्रीम कोट पर कुछ चार वरे से सिटिंग जज़ों ने सवाल उठा हुए है और ऐसा माना जाता है कि संतरामपाल जी भी जज़ों के खिलाफ वोलते आ रहे है चार साल से राष्टे समा समती द्वारा जो तीन पुस्त के लिखे गई थी नयाले के गरती गर्मा ब्रिश्चाज कुमार्क पर तो उसी से सम्मंद में आप क्या कहना चाहेंगे पर झाया है तो जो अज साल पहले तीन पुस्तके लिख कर जज़ों के खिलाफ उठाई थी आज साबित होता है कि स्प्रीम कोट के चार जज़ों ने जो चीफ जस्टिस हैं स्प्रीम कोट के मुखे न mocढाय देश्य उनके खिलाफ आवाज उठाई है कि वो अपनी नयायले में मनमर्जी कर रहे हैं नयायले में जो भी डिसीजन देने हैं उनको लेकर भी मनमर्जी कर रहे हैं और जो केस ट्रांसफर करने ते हैं जजिस को उसको लेकर भी मनमर्जी कर रहे हैं तो अब जो जब स्प्रीम कोट के ही कि जो हमारे देश की सबसे बड़ी अदालत है उसके ही चार में जजिज ने चीफ जस्टिस पर कॉशन रेज की हैं तो आप समझी सकते हैं कि नियाले का भी ब्रश्ट है और नियाले ब्रश्टाचार है इस ब्रश्टाचार के खिलाफ संत रामपल जी महराज नियास से तीन साल पहले आवाज अठाई थी जिसके परनाम सवरूप उन पर जुटे मकदमे बनाकर उनको आज तक बिना किसी वज़ा से जेल में रखा हुआ है तो यही कहना चाहेंगे कि सीधे तोर पर जो नियालाय का जो आज भिष्टा चारो जागर हुआ है संतरामपाल जी ने लोगों को सुझाव भी दिया था कि जो कोर्ट से उनमें ओडियो और वीडियो रिकोर्डिंग होनी चाहिए जजों की जवाब दही होनी चाहिए क्योंकि आज तक अपने सम्मिधान में जजों के लिए कोई जवाब देता है नहीं है चाहाँ आप एक तारीक दो चाहाँ सो तारीक दो कंटीनू तारीक पर तारीक देते रहा हो लेकिन कोई जवाब दे नहीं है इस चीज की तो इसी को लेकर यह जंग चल रही है आज भारत भी जाग रहा है लोग जो आज सुप्रीम कोर्ट के जजों ने जो अमुद्द अठाया था कि सुप्रीम कोर्ट में कुछ नहीं चला आज वही स्थिति आप संतरामपाल जी के साथ देख सकते हैं लगातार 2006 से लेकर संतरामपाल जी किसी भी आजिए नहीं मिल सका है अखिर लोग इस देश में जो डेश को लोकतंतर कहा जाता है इसमें लोगों को नियाय नहीं मिलेगा सारी अमर उनको नियाय पाणने महीं जिस तरह के से सुपरिम कोड में चारों जोजोंसे खिलाब कर रहे थे उसके खिलाब जो आवाज उठायी है उसी के तहट में सब प्रसाशन से सभी सरकारों से यह निविदन करना चाहता हूं कि हमारे परमात्मा की you can never कर गायी जाती है सीवेह जाज कराने के बाद ही जो सकते है जो सामने आएगा इसलिए जितने जो आजकी सरकारों के सामने सुप्रियम ौड CAS को जैसे सुप्रियम जिसको सब मानते हैं सरकार किया सभी जो जो कुछ समयधान wreck, सभी को मैं अवानते हैं उसके बावजूद भी मलब ने उसका मलब यह तन निने निकल लाइब चार जो ने सीजियाई केइस खिलाब जो सामने तरह परसूट की है उसको देखते हुए हमारे परमात्मा के जो खिलाब जो शडेंत्र लगाएं जो चार्ज लगाएं उनको खतमकरने चाहिए जाज करवानी चाहिए आपको लग रहा है कि आज कल न्याय पाल का में भी ब्रेस्टा चार फैल चुका है पूरी तरह से जिसका जी सामने प्रमाण है चार जो ने सबस्त मतलब उसके खिलाब उस आवाज उठाई है सबसे बड़ा कारण है सच क्योंकि सच के साथ पूरा समाज चलता है और संतरामपाल जी महराज जी ने सच के खिलाफ आवाज उठाई उसी का परिणाम ये है कि आज भारी संगत को यहाँ पर आना पड़ता है न्याय की मांग करने के लिए आना पड़ता है अपने संत सचे संत के दर्शन करने के लिए इतनी दूर उन्हें यहाँ पर कष्ट उठा कर आना पड़ता है और उसके बाद अगर आप देखेंगे ब मौझ के आने का क्या कारण है। दोश साबित नहीं किया जाता। यहां पर संत्रामपाल जी महाराजी का एक एक बच्चा चाहिए वह बढ़ा है चोटा है सब आएंगे और वह आते रहेंगे। जी बहुत बहुत आएंगे। जी बहुत आएंगे। जी बहुत आएंगे। जी बहुत आएंगे। जी बहुत आएंगे। आप पार्के के चारों तरफ का नजारा दे सकते हैं। संत के समर्थक। जी बहुत आएंगे। ये नजारा रोतक कहीं नहीं है बलकि संत रामपाल जी की जब भी पेसी हिसार में भी होती है तो संत रामपाल जी के समर्थक। कुआ पर हजारों की शंख्या में पहुंचते हैं। आखिर इसका क्या कारण है। सायद हिंदुस्तान में कोई ऐसा पहला सक्त या कोई पहला बित्या कोई ऐसा संत जो जेल में और उसके समर्थक। उसको देखने के लिए लोग लाखों की संख्या में लोग सड़क। पर उतर पड़ते हैं। क्या नाम है आपका। तो आज यहां पर संत्रामपाल जी की तारिक थी क्यों संत्रामपाल जी की लगातार कई सालों से तारिक चलने क्या कारण है। अच्छा माराज की उपर जो जुठे आरोप लगे हैं उनकी से लिए की जाच की मांग है। तो सीधे तोर पर खाय सकते हैं यहां पर संत्रामपाल जी की समर्थक जो भी है। यहां पर देखिए सब जो गैसे जो यहां पर देखिए अपना खाना पीना सारे विवस्ता हैं लेकर आये हुए हैं और यहां पर रधेरी रात से ही यहां पर डटे हुए हैं यहां पर देखिए महराज कीजे हो संत्रामपाल जी माराच गीज़ो जैसा कि देखने को मिल रहा है संत्रामपाल जी के तारिक पर लोग इस देश से ने विदेशों से भी लोग यहां पर आते हैं किया नाम है और से आया है कि आया है उमेश दास से आया है मैं नेपाल से आया हूं एक तो परमात्मा गॉडीश कोवीर परमात्मा रामपाल जी महाराजी है मैंने पहले विदेश नेप यहां कभी भी सूख सांती नहीं मिला कभी दिल में सूख SHANती अब इन्वेडा में जब कर रहा हूं मेरे को बहुत खुश हों और इससे ज्यादा खुश होने का जगए नहीं है साथ सेर प्रमातमा न जैसे कोईवी कुस्ताक में दिया है जैसे गीता का गीता में भी लेखाए का विरी देख्राण में पर्फाले ना सब कुछ में पर इसन पर स्कूबर से कह सकते हैं संत isn't शीज कहते हैं ची इसकृत ही क्षाया है कि हम यह इसलिए हाते हैं को संत राम पालजी ने हमें सब सुक दिया है, उससे हमारे सभी दुकदर्द दूर होते हैं, इसलिए हम संतरामपाल जी के यहां पर जो ही तारीक होती है, उनका सीय को धारण और होता है, जैसे कि अपने कोई घर का व्यक्ति जब जेल में होता है, तो तारीको पर जाते हैं, जमानाध भ उसी तरह संत्रामपाल जी की सभी अपने घर्स की तरह सब मानते हुए यहां पर एक भाईचारा नजर आता है कि संत्रामपाल जी के लिए संत्रामपाल जी को देखने के लिए संत्रामपाल जी की तारिक के लिए लाखों लोक उमड कर संत्रामपाल जी के यहां पर आज आते ह बंदी चोर सद्गुराबाली माराज कीजा बेदो में परमान है बंदी चोर सद्गुराबाली माराज कीजा बेदो में परमान है बंदी चोर सद्गुराबाली माराज कीजा बंदी चोर सद्गुराबाली माराज कीजा बेदो में परमान है बंदी चोर सद्गुराबाली माराज कीजा बंदी चोर सद्गुराबाली माराज कीजा बेदो में परमान है इसे परमान है बंदी चोर सद्गुराबाली माराज कीजा बंदी चोर सद्गुराबाली माराज कीजा बढून है झाल झाल